Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, मैंने कुछ pot और कुछ fertilizer और कुछ seeds के पैकेट लिए हैं। तो आज की मेरी शॉपिंग है। तो यही मेरा टॉपिक है कि मैंने कौन कौन से आज शॉपिंग की है। और अभी कुछ दिन पहले मैंने प्लांट की शॉपिंग की थी, वो आप लोग से शेयर की थी। तो मुझे गमले ख़रीदने बहुत ज़रूरी हो गए थे। और इस बार मैंने सोचा है कि मैं अपने गार्डन में इस बार बीज ग्रो करूँगी, जैसा कि सभी गार्डनर्स कर, कर रहे हैं, ताकि मेरे गार्डन में भी एक से ज़्यादा प्लांट मेरे गार्डन में दिखे। और एक प्लांट को तीस तीस रुपये में लेते हैं तो उससे अच्छा है कि हम खुद घर पर ही बीज तैयार करें, बीज से प्लांट तैयार करें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये लिया है टेडी बियर सनफ्लावर, और ये सेवेंटी फाइव लिखा हुआ है, लेकिन फोर्टी रुपीज़ में उन्होंने दिया है इस तरह से। और लगता है कि इसमें बीज तो ज़्यादा ही होंगे, मैंने खोल कर देखा है। तो ये लिया है सनफ्लावर टेडी बियर सनफ्लावर का पैकेट, एक पैकेट। और ये कोचिया, तो कोचिया बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, समर सीजन में हमारे गार्डन में, हमारे गार्डन को हरा भरा दिखाने के लिए कोचिया बहुत ज़रूरी है और हमारा गार्डन सुंदर भी लगता है इससे। हालांकि इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, लेकिन बहुत सुंदर लगता है। तो मैंने लिया है एक पैकेट कोचिया का। और इस तरह से देखिए एक और सनफ्लावर है, और सनफ्लावर के मैंने दो पैकेट लिए हैं। और ये विनका मिक्स, तो विनका के मैं प्लांट लेकर आई हूँ फ्रेंड नर्सरी से। मैं बेबी प्लांट लेकर आई थी, बीस बीस रुपए का एक एक प्लांट है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं बीज से ग्रो करूँ। और ये कॉस्मोस, कॉस्मोस के भी अच्छे से अच्छे आप अगर बीज लेते हैं या प्लांट खरीदते हैं तो थर्टी रुपीज़ फोर्टी रुपीज़ से कम नहीं मिलता है एक प्लांट हमारे यहाँ। और ये जीनिया, तो फोर्टी रुपीज़ में आपको बहुत सारे प्लांट मिल जाएंगे। तो इस बार मैं भी इन्हें ग्रो करके देखूंगी। मैं फर्स्ट टाइम बीज अपने गार्डन में ग्रो कर रही हूँ, इससे पहले मैंने नहीं किया है। मैं बेबी प्लांट ही लेकर आती हूँ हमेशा, तो इस बार मैं भी ट्राई कर रही हूँ। और फंगीसाइड मेरे पास ख़त्म हो गया था बिल्कुल, जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ आसपास मिल नहीं रहा था, तो सिटी जाना ही था। तो मैंने सोचा बार बार सिटी आना हो नहीं पाता, इस वजह से कुछ गमले भी लिए हैं। और देखिए साफ का फंगीसाइड मुझे पड़ा है एक सौ पाँच रुपये लिखा है और मुझे एटी रुपीज़ में मिला है। और ये एन पी के नाइनटीन नाइनटीन है, ये मेरे हस्बैंड लेकर आए हैं और इसकी प्राइस दो सौ है फ्रेंड्स, और उनको दो सौ रुपये में ही मिला है। पर ऐसा होता नहीं है, पर पता नहीं वो लेकर आए हैं और उनकी प्राइस उनसे इतना ही दो सौ रुपये ही लिए हैं। पर हम लोग जहाँ लेते हैं वहाँ थोड़ा कम ही रहता है प्राइस, तो इसका प्राइस मुझे ज़्यादा लगा है। प्रिंट रेट से दिया है दुकान वाले ने।
और ये कुछ मैंने pot लिए हैं, हैंगिंग pot लिए हैं और ये ग्लास देखिए, जो बेबी प्लांट होते हैं, सीडलिंग जो हम लगाते हैं, उसके लिए बहुत बेस्ट है, या कटिंग जो लगाते हैं फ्रेंड्स हम किसी भी प्लांट की कटिंग, उसके लिए बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा प्लास्टिक है। ये काफ़ी दिनों तक आपके गार्डन में हमेशा बने रहेंगे और जो डिस्पोजल ग्लास होते हैं वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो मैं इसका छः छः पीस लाई हूँ, लेकिन जो मेरा छोटा वाला बेटा है उसने एक एक पीस रख लिया है और खेलने के लिए। तो इस तरह से मैंने दो दो होल बना लिए हैं सभी में। और ये मुझे पड़ा है, एक ग्लास पड़ा है, सात रुपये का पड़ा है। और ये देखिए इस तरह से मैंने छोटे छोटे टब भी लिए हैं। मैंने छः टब ले, मैं लेकर आई हूँ और ये टब मुझे फोर्टी रुपीज़ का एक पड़ा है। ये मुझे थोड़ा कॉस्टली लगा है, लेकिन इसका प्लास्टिक बहुत अच्छा है। तो मैंने दो रखे हैं गार्डन के लिए और चार मैं अपने किचन में यूज़ करने के लिए रख लिए हैं। और इस तरह के हैंगिंग pot मैं लेकर आई हूँ थर्टी थर्टी रुपीज़ में। देखिए अच्छा लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। और अभी समर सीजन में हमारे पास बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट हैं, जैसे कि मॉस रोज है, पर्सलेन है, उन सबको लगाने के लिए बहुत अच्छा है। और वैसे भी मैंने बहुत सारे हैंगिंग pot तैयार किए हैं, आप लोगों से शेयर भी किया है। तो ये मैं छः लेकर आई हूँ, थर्टी थर्टी रुपीज़ के पड़े हैं मुझे। तो बस फ्रेंड्स आज का इतना ही मेरा शॉपिंग था और ये मुझे बहुत ज़रूरी भी था लेना और गार्डन के कुछ fertilizer भी। तो आशा करती हूँ मेरा आज का वीडियो ज़रूर आप लोग को पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और मैंने पाँच के जी कोकोपीट भी लिया है और देखिए मैंने धोकर उसको अच्छे से छान कर धो लिया है और चार पाँच बार उसके बाद सुखाया है। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।